हालांकि युद्ध में जब वार होता है तो पलटवार भी होता है। यूक्रेन की तरफ से दावा है कि हमने भी रिटेलिएशन किया है और रूसी प्लेन को हमने मार गिराया है। हम आपको बता दें इस वक्त की एक और बड़ी खबर, यूक्रेन की तरफ से यह दावा है कि हमने रशियन प्लेन को मार गिराया है। ये नई जानकारी निकलकर सामने आई है और खार्किव से ही जानकारी निकल कर आई है कि खार्किव में यूक्रेन ने रशिया के प्लेन को मार गिराने का बड़ा दावा किया है। तो एक और तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और यूक्रेन और रशिया के बीच जंग का आज 12वां दिन है। इस 12वें दिन दोनों तरफ से अपने अपने दावे किए जा रहे हैं। यूक्रेन की तरफ से यह दावा है कि हमने रशिया का प्लेन जो है वो मार गिराया है। उधर खार्किव में टेलीविजन टावर को ध्वस्त कर दिया है रूस की तरफ से। और इसमें एक नई जानकारी यह भी निकलकर सामने आ रही है कि रूसी फाइटर प्लेन में जो पायलट था उसकी भी मौत हो गई है। तो यूक्रेन के हमले में रूस का विमान धराशायी होता है और उसके पायलट के मारे जाने की बात जो है वो यूक्रेन के हवाले से की जाती है। तो ये नई जानकारी, बड़ी जानकारी, क्योंकि लगातार हमला जो है एक दूसरे पर किया जा रहा है और एक दूसरे को लेकर तमाम तरह के जो आरोप प्रत्यारोप के साथ दावे हैं वो भी आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं। तो खार्किव से यह खबर है जहां पर रूसी फाइटर प्लेन को यूक्रेन ने मार गिराया है। तो 12वां दिन आज, और इस 12वें दिन की अगर कहानी आप देखेंगे तो फिलहाल ये 12 तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर अलग अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये समझाने के लिए कि 12 दिन ये युद्ध कैसे चलता है और कैसे बम बारूद के बीच में ये तबाही जो है ये शहर दर शहर आपको देखने को मिलती है।